कोष्ठकों के बारे में हमने पढ़ा था, हम जानते हैं कि कोष्ठक क्या होते हैं, इसके बारे में हमने डिटेल से पढ़ा था। तीन तरह के कोष्ठक होते हैं, इनको इंग्लिश में क्या बोला जाता है, ब्रैकेट्स बोला जाता है। तीन तरह के होते हैं, छोटी, मझली और बड़ी, ठीक है। तीनों का इस्तेमाल किया जाता है, अलग अलग तरह से हम करते हैं। तो अभी देखिए संख्याओं को जानने में, जैसे कि हम इस इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं, इसमें हम कैसे कोष्ठकों का इस्तेमाल करेंगे। तो कोष्ठकों का इस्तेमाल करने के लिए हम क्या किए, उदाहरण बहुत सारा देखें। इससे पहले कितने उदाहरण हमने बनाया, ठीक है, बहुत सारे सवाल थे, तो उसी तरह के सवाल आएंगे, ठीक है। उनमें हमको क्या करना है, कोष्ठकों का इस्तेमाल करना है, उन सारे सवालों को सॉल्व करने के लिए, बनाने के लिए, हल करने के लिए। कोष्ठक क्या करते हैं, हमारे सवालों को आसान करते हैं, हमारे सवालों को बनाने में मदद करते हैं। एक उदाहरण देखिए यहाँ पे, सुमन ने बाजार से छः अभ्यास पुस्तिकाएं खरीदी, जिनका मूल्य कितना था, दस रुपये है प्रति पुस्तक था। मतलब एक पुस्तक का दाम कितना है, दस रुपया है, और सुमन नाम की एक लड़की है जो छः किताब खरीदती है, ठीक है। और वहीं पे उसकी बहन सामा ने इसी प्रकार की सात अभ्यास पुस्तिकाएं खरीदी। अब सुमन की जो बहन है सामा, वो कितना कित, पुस्तिकाएं खरीदी, वो खरीदी सात, ठीक है। उनके द्वारा दी गई कुल धनराशि ज्ञात कीजिए। अब देखिए, एक थी सुमन, वो कितना किताब खरीदी, छः, और समा थी सात किताब खरीदी, और हर एक किताब का दाम कितना है, दस रुपया है। तो ये दोनों मिला करके ये लोग कितना राशि दिए, ठीक है, कितना पैसा पे किए दुकानदार को, कितना पैसा दिए दुकानदार को, ये ज्ञात करने बोल रहा है। सीमा ने धनराशि इस प्रकार परिकलित की। सीमा जो थी वो इस तरह से अपना धनराशि प्राप्त की, मतलब वो दोनों का धनराशि जोड़ रही थी, ठीक है। तो किस तरह से उसने प्राप्त किया, वो क्या की पहले कि छः गुने दस, ठीक है, कि छः किताब था उस ली थी वो, उसको किससे गुना कर दी, दस से गुना कर दी, तो उसका दाम आ गया साठ रुपया। और सात किताब जो था उसकी बहन ली थी, सात गुने दस सत्तर, और दोनों को जोड़ दी तो कितना है, एक सौ तीस आया, ठीक है। अब मीरा ने धनराशि इस प्रकार प्राप्त की। मीरा का देखिए कैसा टेक्निक था, वो पहले क्या की, छः और सात को जोड़ दी, तेरह हो गया। मतलब आ, सुमन ने छः किताब लिया था उसको और सात किताब समा ने ली थी, वो तो दोनों किताब को, मतलब दोनों के द्वारा लिया गया किताब को जोड़ दिया उसने। जोड़ने के बाद कितना है, टोटल तेरह किताब हो गया। किताब मतलब पुस्तक की संख्या कितनी हो गई टोटल, तेरह। अब हमको पता है कि एक किताब का दाम कितना है, दस रुपया है, तो तेरह गुने दस कर दी तो एक सौ तीस। देखिए दोनों में विधि का इस्तेमाल जो अलग अलग हुआ, अलग अलग तरीके से दोनों दोनों ने बनाया, ठीक है, लेकिन दोनों का जवाब सही आया है, ठीक है।
आप देख सकते हैं कि सीमा और मीरा के उत्तर प्राप्त करने की विधियों में कुछ अंतर है, परंतु दोनों के उत्तर उत, उत्तर समान है और प्राप्त परिणाम सही है। क्यों? ठीक है, अब यहाँ पे देख रहे हैं इसका विधि अलग है, इसका तरीका अलग है, लेकिन दोनों का जो उत्तर आया है, दोनों का उत्तर एक सौ तीस रुपया, एक सौ तीस रुपया दोनों का आया है। तो ऐसा क्यों हुआ? ठीक है, तो अब क्या हुआ कि देखिए यहाँ पे तो ठीक है, इतना चल गया, ठीक है, पता परिणाम सही हुआ, लेकिन क्यों हुआ? अब क्यों का जवाब देने के लिए सीमा ने क्या कहा, सीमा क्या बोलती है कि मीरा कैसे बनाई है, मीरा कैसे बनाई है, मीरा यही ये मीरा क्या की है कि सात जोड़ छः गुने दस की है, ठीक है, तो इस तरह से मीरा बनाई है। लेकिन अगर इसको अगर हम बनाते हैं तो अप्पू क्या बताता है, अप्पू बोलता है अगर इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, इसको बनाएंगे तो सात जोड़ दस छक साठ, सड़सठ आएगा, लेकिन उत्तर कितना एक सौ तीस है। मतलब ये, ये मतलब सीमा जिस तरह से सोच रही है कि मीरा ने बनाया है, तो वो उसका सोचने का तरीका गलत है, ठीक है, इस तरह से नहीं बनाई है ये, इस तरह से, इस तरह से ये नहीं बनाया गया है, दूसरा तरीका है, ठीक है। लेकिन मीरा ने जो उत्तर प्राप्त किया है वह यह नहीं है, बस तीनों विद्यार्थियों उलझन में पड़ गए। अब देखिए जो तीन विद्यार्थी थे तीनों उलझन में पड़ गए, क्यों उलझन में पड़ गए? ये अगर इस तरह से बना के देखी तो इस उत्तर इतना आया, ये इस तरह से बनाए तो इसका आंसर इतना आया, दोनों का उत्तर बराबर आया, ठीक है। अब इसका कल्पना कर रहे हैं ये लोग, ये लोग सीमा सोच रही है कि मीरा किस तरह से बनाई है, तो इस तरह से बनाई है, ऐसा सोच रही है। लेकिन अप्पू बोलता है कि नहीं, इसको अगर आप बनाइएगा तो इतना आंसर कितना आएगा, उसका उत्तर सड़सठ आ रहा है। अब तीनों के मन में टेंशन हो गया कि क्या करें, कैसे ऐसा हुआ, ठीक है। तो जब भी ऐसी उपस्थिति होती है, मतलब ऐसी परिस्थिति आती है, ठीक है, ऐसी स्थितियों में क्या करते हैं हम, कोष्ठक का इस्तेमाल करते हैं, ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इस तरह के उलझन को दूर करने के लिए, ठीक है। आ, तो यहाँ पे हम कोष्ठकों का प्रयोग करके छः और सात को मिलाकर एक समूह बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या किया है, जो दर्शाए दर्शाई दर्शाएगा, ठीक है, कि समूह को एक अकेली संख्या समझा जाए जिससे उत्तर प्राप्त होता है। देखिए जब दोनों किताब का दाम हमको मालूम है कि दस रुपया है, मतलब सारे पुस्तकों का दाम दस दस रुपया है, ठीक है, सारे पुस्तकों का दाम बराबर है, किसी का कम नहीं है, किसी का ज़्यादा नहीं है। एक ने लिया छः पुस्तक, एक ने लिया सात पुस्तक, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं कि हमको मालूम है कि दोनों पुस्तकों का दाम बराबर है, तो हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे दोनों को। अब दोनों को हम जोड़ रहे हैं तो इसको एक समूह है, ठीक है, एक संख्या हो जाएगा ये। उसको दिखाने के लिए क्या किए हम, कोष्ठक में दोनों को बंद कर दिए, ठीक है, छः जोड़ सात और गुने दस बाहर कर दिए, तो कितना दोनों को जोड़ने पे आया, छः सात तेरह, तेरह गुने दस। तो यहाँ पे क्या हुआ, उलझन हमको नहीं होगा इस तरह की समस्याओं को सॉल्व करने के लिए। यह वही है जो मीरा ने किया है, ये मीरा ने किया, उसने छः और सात को पहले जोड़ा, फिर फिर प्राप्त योग को दस से गुना कर दिया। देखिए यहाँ पे ये दो स्टेप में की है, ठीक है। पहले क्या कर दी, जोड़ के फिर तेरह लिख दी, फिर उसके बाद की तेरह गुने दस। और हमने यहाँ पे क्या किया कि हम कोष्ठक के मदद से क्या किए कि छः और सात को यहीं जोड़ दिए और दस गुने कर दिए, ठीक है। तो इतना आ गया, तो एक सौ तीस आ गया, ठीक है। कोष्ठकों का प्रयोग हम यह स्पष्ट रूप से हमें बताता है कि पहले कोष्ठकों के अंदर दी हुई संख्याओं को एक अकेली संख्या के रूप में बदलिए, फिर बाहर दी हुई संख्याओं को जहाँ दस से गुना करना है, ठीक है। कोष्ठक का मतलब ये हुआ कि किसी भी चीज़ को कितना भी संख्या को अगर कोष्ठक के अंदर डाल रहे हैं, अगर दो और तीन संख्याएं हैं जिसके बीच में जोड़ है, गुना भाग है, कुछ भी है, तो पहले उसको एक संख्या में बदलिए, उसके बाद उसको खोल दीजिए, ठीक है। पहले एक संख्या में बदल दीजिए, उसके बाद खोलिए, तब बाहर से गुना कीजिए। उसके बाहर जैसे यहाँ दस था तो हम क्या किए, दोनों को एक संख्या में बदल दिए तेरह में, तेरह फिर उसको गुना कर दिए, खोल दिए, इसको बाहर निकाल दिए, दस गुने तेरह, ठीक है। यहाँ पे कुछ सवाल है, कोष्ठकों का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए व्यंजक लिखिए। नौ और दो के योग की चार से गुना, नौ और दो को जोड़ना है और चार से गुना करना है। तो इसी तरह से यहाँ नौ के जगह में मान लीजिए छः और सात को जोड़ना था, दस से गुना करना था, अब नौ और दो लिख देना है इसके बीच में, नौ जोड़ दो और गुने चार के लिखना है, उसी तरह से बनाना है। आगे देखते हैं कोष्ठकों का प्रकार प्रसार, मतलब खोलना, कोष्ठक को कैसे खोलते हैं। अगर कुछ सवाल आपके सामने दिया रहेगा तो कोष्ठक को कैसे खोलिएगा, मतलब कैसे उसको ओपन कीजिएगा, बनाइएगा, ठीक है। अब देखिए कि किस प्रकार के कोष्ठकों के प्रयोग और उनके प्रसार से हमें <clears throat> अपने कार्य को क्रमबद्ध रूप से करने में सहायता मिलती है। क्या आप सोचते हैं कि कोष्ठकों के बिना प्रयोग किए जिन चरणों का हम पालन कर रहे हैं उन्हें समझ पाएंगे? देखिए इसको, देखिए हम सात गुने कितना कर रहे हैं, एक सौ नौ कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि इसको अलग-अलग तरीके से हम लोग करते हैं गुना, ठीक है। पहले क्या करते हैं कि जैसे एक सौ नौ है उसको हम किस तरह से लिखते हैं, सौ गुने एक सौ नौ हो गया, ठीक है, इस तरह से लिखें। आप सोचिए अगर इस तरह से आपको इसको समझना था तो बिना कोष्ठक के मदद से आप ऐसा कर सकते थे क्या? नहीं कर सकते थे। क्यों नहीं कर सकते थे? क्योंकि अगर सात गुने सौ जोड़ नौ लिखेगा तो कितना हो जाएगा, सात सौ, ठीक है, सौ गुने सात, सात सौ हो जाएगा जोड़ नौ, सात सौ नौ हो जाएगा, और उत्तर कितना आना चाहिए, छः सौ तिरसठ आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, तो हम सात से पहले सौ को गुना कर रहे हैं, सात गुने सौ लिख दिए, बीच में जोड़ है तो जोड़ लिख दिए, ठीक है। फिर सात को किससे गुना कर रहे हैं, नौ से गुना कर रहे हैं, फिर सात गुने नौ, अब दोनों को गुना करके जोड़ देना है। तो सात गुने सौ तो कितना, सात सौ, और नौ सते तिरसठ, तिरसठ और सात सौ छः सौ तिरसठ, ये हो गया। उसी तरह से इसको गुना किया गया एक सौ दो गुने एक सौ तीन, तो इसको किस तरह से बांटा गया है, सौ जोड़ दो गुने, देखिए सौ जोड़ इसको दो सौ को क्या लिख दिया हम, एक सौ जोड़ दो, बीच में गुना है तो गुना, फिर एक सौ जोड़ तीन, ठीक है, इस तरह से लिखे। अब हम क्या किए यहाँ पे, ये जो सौ है इससे दोनों में गुना किए, सौ गुने सौ, ठीक है, जोड़ सौ गुने फिर इससे पहले कर लिए, ठीक है, सौ गुने सौ किए, ठीक है, फिर दो गुने सौ कर दिए, ठीक है, फिर जोड़, फिर हम क्या करते हैं, सौ गुने तीन, सौ से तीन को गुना करते हैं, ठीक है, फिर क्या करते हैं, दो से हम तीन को गुना करते हैं, फिर सबको जोड़ देते हैं सर, सौ गुने सौ तो इतना आया, फिर दो गुने सौ इतना आया, तीन गुने सौ इतना आया, तीन गुने मतलब तीन गुना छः इतना आया, इस तरह से करके फिर सबको हमने जोड़ दिया है, ठीक है। इसी तरह से हमने इसको भी लिखा है, सत्रह गुने एक सौ नौ है, तो द, दस जोड़ सात और एक सौ नौ, इस तरह से हमने लिख के बनाया है, ठीक है। तो आप देखिए गुना तो आपको करना है, लेकिन अलग अलग विधि से आपने गुना किया सब, ठीक है। इसको आपने गुना किया इस तरह से, इसको गुना किया इस तरह से, तो ये जो अलग अलग हम विधि लगाते हैं गुना करने में, तो क्या अगर कोष्ठक का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ये विधि लगाना हमारे लिए आसान होगा? नहीं होगा, हम नहीं कर सकते इस तरह से गुना, तो हमको एक ही तरीका अपनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कोष्ठक हमको बताते हैं कि जैसे कि हम लोग दस सत्रह था तो इसी को हम बांट दिया किस तरह से, दस गुने सात, एक ही संख्या को हम दो संख्या में बांट दिया, कोष्ठक के अंदर है तो हम जान रहे हैं कि एक ही संख्या है ये दोनों, ठीक है। इसे एक सौ नौ को एक सौ गुने नौ किए हैं, इसको कोष्ठक के अंदर डाल दिए तो हम बोले एक ही संख्या है ये दोनों, ठीक है। इस तरह से हम लोग इसीलिए कोष्ठक का इस्तेमाल करते हैं इस तरह से। तो कोष्ठक का इस्तेमाल करना हम सीख लिए, समझ गए। तो ये छोटी कोष्ठक था, इसके बाद मझली कोष्ठक, बड़ी कोष्ठक का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं रोमन संख्यांक, ठीक है। अभी तक हम हिंदू अरेबिक संख्यांकों, ठीक है, हिंदी अरेबिक न्यूमेरल्स की पद्धति का ही प्रयोग करते रहे हैं, एकमात्र संख्यांक पद्धति नहीं है। अभी तक हम किसका, किस पद्धति, संख्या पद्धति का इस्तेमाल करते थे, हिंदू अरेबिक संख्यांक का, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक ही संख्यांक पद्धति है, ठीक है, अलग अलग भी है, जैसे कि रोमन संख्यांक होता है, तो इसके बारे में भी जानते हैं कि रोमन संख्यांक क्या होता है, एक का वैल्यू क्या होता है, ठीक है, और इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ हम लोग कर सकते हैं, मतलब अभी देखते हैं किया जाता भी होगा। एकमात्र संख्यांक लिखने की पुरानी पद्धतियों में से एक पद्धति रोमन संख्यांकों की पद्धति है, ठीक है। रोमन संख्यांक क्या है, बहुत पुरानी पद्धति है, ठीक है। यह पद्धति अभी भी अनेक स्थानों पर प्रयोग की जाती है। उदाहरण उदाहरणतः हम घड़ियों में रोमन संख्याओं का पर, का प्रयोग देख सकते हैं। इसका प्रयोग स्कूल की समय सारणी में कक्षाओं के लिए भी किया जाता है। आपने देखा होगा कि इस तरह का घड़ी होता है, ठीक है। इसमें आपको नहीं पता चल रहा है, अगर आपने रोमन संख्यांक के बारे में नहीं पढ़ा तो आपको नहीं पता चलेगा कि यहाँ पे आपका समय कितना हुआ है घड़ी में, ठीक है। तो ये आप इसका इस्तेमाल घड़ी में भी किया जाता है, स्कूल में मतलब जो संख्या सारणी बनाया जाता है, ठीक है, समय सारणी, जैसे कि कौन से आ, समय में किस विषय को पढ़ाया जाएगा, ये सारणी जब बनाया जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, हिंदी संख्यांक के जगह में क्या करते हैं, रोमन संख्यांक का इस्तेमाल करते हैं। तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा।
ऐसे तीन और उदाहरण ज्ञात कीजिए जहां रोमन संख्याओं का प्रयोग होता है। रोमन संख्यांक, तो रोमन संख्यांक का जहां भी प्रयोग होता है वैसा तीन उदाहरण आपको प्राप्त करना है और कमेंट करना है। तो यह देखिए रोमन संख्यांक के बारे में समझते हैं। ये हम एक को इस तरह से लिखते हैं, दो को इस तरह से, तीन को इस तरह से, चार को इस तरह से लिखते हैं। ये भी है, आई है, double I, triple I, V I V V, मतलब ये किसकी संख्या है, यहाँ से एक से दस तक को हम लिखे हैं, ठीक है। इसमें ये रोमन संख्यांक है। इसी तरह से एक दो तीन चार पाँच दस तक लिखे हैं, इसी को हम लोग रोमन संख्यांक में इस तरह से लिखते हैं, ये याद करना होगा। इसके बाद ग्यारह के लिए हम क्या करते हैं, ग्यारह के लिए मान लीजिए कि ये दस है, ठीक है, दस ये है और एक ये है, तो हम क्या करते हैं दोनों को जोड़ देते हैं, दस और एक ग्यारह हो गया, ठीक है। बारह के लिए क्या करते हैं, दस और एक एक ये दो है, दस जोड़ दो बारह। बीस के लिए क्या करते हैं, दस जोड़ दस बीस, तो ये दोनों को दस को दो दो बार जोड़ते हैं तो बीस हो जाता है, ठीक है। इस पद्धति के कुछ संख्यांक हिंदू अरेबिक संख्याओं के साथ इस प्रकार है। देखिए नीचे वाला जो दिया हुआ है हिंदू अरेबिक संख्यांक है ये सब, एक पाँच दस पचास सौ पाँच सौ एक हज़ार। लेकिन हम एक का वैल्यू क्या होता है, एक को हम रोमन संख्या में लिखेंगे तो क्या होगा, इस तरह से लिखा जाएगा, आई, पाँच को भी, दस को एक्स, पचास को एल, सौ को सी और पाँच सौ को डी लिखते हैं और एक हज़ार को एम लिखते हैं, ठीक है। अगर एक हज़ार को आपको बोला जाए कि रोमन संख्यांक पद्धति में दर्शाइए तो आप उसके जगह में एक हज़ार के जगह में क्या लिख दीजिएगा, एम लिख दीजिएगा। उसी तरह से आपको बोला जाए कि सौ को दिखाओ तो सौ के जगह में क्या लिख दीजिएगा, सी लिख दीजिएगा, ठीक है। अब इसके नियम पढ़ते हैं, ठीक है। किसी भी संख्या को रोमन संख्या पद्धति में कैसे लिखते हैं, उसके नियम क्या क्या हैं उसको देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यदि किसी संकेत की पुनरावृत्ति होती है तो जितनी बार वह आता है उसका मान उतनी बार जोड़ दिया जाए जाता है। अर्थात दो बार आई है, इसको दो, एक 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 जोड़ एक क्या हुआ, दो हुआ, तो हम क्या किए, दो बार आई को जोड़ दिए, आई जोड़ आई तो दो आई हो गया। उसी तरह से डबल एक्स जो है, एक्स एक्स क्या है, बीस के बराबर है। एक्स का मतलब क्या होता था, दस होता था, एक्स जोड़ एक्स क्या हो गया, बीस हो गया, और एक्स जोड़ एक्स जोड़ एक्स, तीन बार हम एक्स को जोड़ दिए तो ये तीस के बराबर हो गया। यहाँ तक तो ये समझ में आ गया, लेकिन इसके आगे वाला क्या है कि कोई संकेत तीन से अधिक बार नहीं आता। देखिए कोई भी संकेत तीन से अधिक बार नहीं आता, जैसे कि एक्स जो एक संकेत है, ठीक है, क्या है, एक संकेत है, इसके माध्यम से हमको हम जानते हैं कि क्या होता है, तीस होता है, ठीक है, तीस के बराबर ये तीन एक्स होता है। एक्स एक संकेत है तो ये तीन बार आया, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। अब चालीस को लिखेगा तो चार एक्स नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, चार एक्स कीजिएगा तो गलत हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए, इसीलिए किसको लाया गया है, V X L C D M, इन चीज, इन सारी चीज़ों को लाया गया है। अभी देखते हैं, परंतु संकेतों भी एल और डी की कभी पुनरावृत्ति नहीं होती। तो ये भी एल और डी को आप लोग बार बार नहीं जोड़ सकते हैं, ठीक है। ये जो संकेत है ये तीनों, इन लोग को आप बार बार नहीं जोड़ सकते। जैसे भी जोड़ भी, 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 तीन भी या दो भी या एक, एक भी लिख सकते हैं, दो भी नहीं लिख सकते। अभी देखिए अगला नियम क्या है, यदि छोटे मान वाला कोई संकेत एक बड़े मान वाले संकेत के दाईं ओर जाता है, ठीक है, तो बड़े मान वाले छोटे मान को जोड़ दिया जाता है। बड़े मान वाले में छोटे मान को जोड़ दिया। जैसे कि यहाँ आप देखिए पाँच है, पाँच की दाईं ओर क्या आता है, छः आता है, मतलब क्या किए हम पाँच में क्या किए, एक जोड़े हैं। तो हम पाँच का हमको मालूम है, पाँच का रोमन संकेत क्या होता है, भी होता है, और पाँच में हम एक जोड़ रहे हैं, मतलब आई, एक का रोमन संकेत क्या होता है, आई होता है, तो इसमें हम पाँच में एक जोड़ दिए, मतलब भी आई हो गया। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए दस का रोमन अंक क्या होता है, एक्स होता है, और दो का रोमन अंक क्या होता है, डबल आई होता है, तो हम क्या किए, इसको जोड़ दिए हैं, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हमने क्या किया है कि पैंसठ को लिखा है, ठीक है, पैंसठ को लिखा है तो हम जानते हैं पचास का क्या होता है, एल होता है। यहाँ पे देख लीजिए पचास की जगह पे एल हो गया, तो पैंसठ को हम किस तरह, पचास जोड़ दस जोड़ पाँच, तो हमको किसका किसका मालूम है, पचास का मालूम, पचास का एल लिख दिए, दस का क्या होता है, दस का एक्स होता है, और भी मतलब क्या होता है, पाँच होता है, तो एल एक्स भी यह हो गया पैंसठ का मान हो गया। इस तरह से लिखते हैं। अगला नियम क्या होता है, यदि छोटे मान वाला कोई संकेत बड़े मान वाले किसी संकेत की बाईं ओर जाता है, ठीक, आता है, तो बड़े मान में से छोटे मान को घटा दिया जाता है। बस इसका उल्टा हो गया। यहाँ पे हम क्या करते थे कि बड़े मान में जोड़ते थे, जैसे कि पाँच में जोड़े एक तो छः आया। अब यहाँ क्या करेंगे, पाँच में एक घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो पाँच क्या है, पाँच का मान कितना होता है, भी होता है, उसमें से हम एक घटा रहे हैं बी आई, तो इस तरफ लिखते हैं, ठीक है। अगर किसी भी चीज़ को घटाते हैं तो इस तरफ लिखते हैं और जोड़ते हैं तो किधर लिखते हैं, इधर लिखते हैं, याद रखना है, इस तरफ इस साइड लिखते हैं, इस साइड, ठीक है, इस साइड, और घटाते हैं तो इस साइड लिखते हैं। यहाँ पे देखिए पचास में से हम दस घटाएं तो दस का वैल्यू कितना होता है, मान एक्स होता है, तो इस साइड लिखे, घटाए हैं तो। उसी तरह से सौ में से हम कितना घटाएं, दस घटाएं, तो इस, इसका मान किधर लिखें, इस साइड लिखें, इस साइड, इस साइड नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर तक समझ में आ गया। संकेतों भी, एल और डी को कभी भी बड़े मान वाले संकेत के बाईं ओर नहीं लिखा जाता है, अर्थात भी, एल और डी के मानों को कभी भी घटाया नहीं जाता। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए भी, एल, डी को किसी और नहीं लिखा जाता है। यहाँ कहने का मतलब ये है कि जैसे कि आप देखिए, जैसे कि यहाँ पे भी है, ठीक है, तो एक से हम भी को नहीं घटा सकते, ठीक है, आई से भी को नहीं घटा सकते, भी से हम दूसरा चीज़ को घटा सकते हैं, चाहे भी में हम कुछ जोड़ सकते हैं, लेकिन किसी और चीज़ से भी को नहीं घटा सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए एल को भी ऐसा नहीं कर सकते हम, अगर हम चाहेंगे एक्स से एल को घटाना तो नहीं घटा सकते, जब लेकिन एल से हम एक्स को घटा सकते हैं, एक्स को जोड़ भी सकते हैं। डी में भी वही कर किया जा सकता है। संकेत आई को केवल भी और एक्स में घटाया जाता है, संकेत एक्स को केवल एल, एम और सी में ही घटाया जा सकता है। ये भी चीज़ याद रखना है कि जो संकेत आई है इसको किससे किससे घटाया जा सकता है, भी से घटाया जा सकता है संकेत आई को, और एक्स से घटाया जा सकता है, ठीक है। जबकि एक्स को केवल एल, एम और सी से ही घटाया जा सकता है, ये याद रखने वाला बात है। यहाँ पे देखिए इन नियमों का पालन कर, करने से हमें प्राप्त होता है। जैसे कि यहाँ पे एक का वैल्यू, एक का, एक के जगह में एक लिख दिया, यहाँ दस तक आपको मालूम है। आपको जैसे कि सौ के नीचे क्या होता है नब्बे, तो नब्बे में क्या किया सौ से दस घटाया तो नब्बे आया, तो एक्स माइनस एक्स सी लिख दी है, ठीक है, दस कम कर दिए तो इधर आ गया। यहाँ पे <coughs> यहाँ पे इधर से जोड़ते आए थे, एल पचास का क्या होता है एल होता है, साठ का पचास जोड़ दस तो एल एक्स हो गया, सत्तर का क्या होता है पचास जोड़ दस जोड़ दस तो क्या हो गया सत्तर हो गया, एल एक्स एक्स। पचास में क्या होता है तीन जोड़ तीस जोड़ दीजिएगा, दस जोड़ दस जोड़ दस तो कितना आ जाएगा अस्सी आ जाएगा। तो हम किसी भी चीज़ को कितना बार जोड़ सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार जोड़ सकते हैं। अब तीन बार से यहाँ देखिए नब्बे में लिखे तो हम क्या किए सौ से घटा के लिखे, जोड़े नहीं है इधर पचास में, ठीक है। इस तरह से याद रखना है। उपरोक्त सारणी में छुटी हुई संख्याओं को रोमन पद्धति में लिखिए, ठीक है। क्या लिखा है चार X X V X I C X V B यदि इत्यादि नहीं लिखे जाते हैं, क्या आप बता सकते हैं क्यों? देखिए ये अभी हम लोग ने पढ़ा था इसका नियम, ठीक है, ये नहीं लिखा जाता है। <coughs> यहाँ पर निम्नलिखित चीज़ों को, निम्नलिखित को रोमन संख्याओं में लिखिए, ये चीज़ को रोमन संख्या में लिखना है। ये है उनहत्तर है, छः नौ, इसको किस तरह से बांटा गया साठ जोड़ नौ, ठीक है। तो क्या किए फिर साठ को हम फिर बांट दिए पचास जोड़ दस में, तो हम जानते हैं कि पचास का कितना मान होता है, पचास का एल होता है और एक्स का दस होता है, और नौ का क्या होता है आई एक्स होता है, तो दोनों को जोड़ दिया तो कितना आया एल एक्स आई एक्स, ठीक है। इस तरह से हमको नियम का इस्तेमाल करना है। उसी तरह से अंठानवे को देखिए, तो अंठानवे के लिए हमको क्या करना है कि सौ <clears throat> सौ में से दस घटाइएगा तो कितना आएगा नब्बे आएगा, नब्बे में से आप आठ जोड़िएगा तो अंठानवे आएगा। तो आप सौ में से दस घटा रहे हैं तो यहाँ देखिए <clears throat> सौ में से दस घटाइए तो कितना आएगा एक्स सी आएगा, दस घटा रहे तो दस एक्स इस, इस साइड रखा गया है, सौ का क्या होता है सी होता है, और आठ का कितना होता है बी ट्रिपल आई, ठीक है, ये हो गया। और तीन दोनों को जोड़ दिए तो X C V I I I इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आज ये पाठ जो होता है ख़त्म होता है यहाँ तक। उसके बाद इसमें लिखा हुआ है कि हमने क्या क्या चर्चा किया है, तो हमने जो चीज़ पढ़ा है इस पाठ के अंदर वही सब वही सब चीज़ों के बारे में इसमें लिखा हुआ है। पाँच छः चीज़, नौ कितना चीज़, नौ चीज़ है, ठीक है।